जय श्री राम मित्रों, डिक्टेशन स्टार्ट। तथ्य जो वर्तमान अपील के न्याय निर्णयन के प्रयोजन के लिए कथित किए जाने अपेक्षित हैं कॉमा वे इस प्रकार हैं कि अपीलार्थी ने दंड संहिता की धारा 109 कॉमा एक सौ तिरानवे कॉमा दो सौ और चार सौ इकहत्तर के साथ पठित धारा 120 ख के अधीन दंडनीय अपराधों के लिए दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 200 के अधीन परिवाद फाइल किया था। विराम। विद्वान मजिस्ट्रेट ने दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ छप्पन तीन के अधीन शक्ति का प्रयोग करते हुए अभिकथनों पर अन्वेषण करने के लिए पुलिस को निर्देश दिया था। विराम। अन्वेषक अभिकरण ने प्रथम इत्तला रिपोर्ट रजिस्ट्रीकृत की और तत्पश्चात न्यायालय के समक्ष आरोप पत्र प्रस्तुत किया और इसके पश्चात सीसी संख्या 127 के रूप में मामले को रजिस्ट्रीकृत किया गया था। विराम। आरोप पत्र फाइल किए जाने के पश्चात अभियुक्त व्यक्तियों ने उन्मुक्त होने की ईप्सा करते हुए दंड प्रक्रिया संहिता की धारा दो सौ उनचालीस के अधीन आवेदन फाइल किया था। विराम। इस प्रकरण पर अपीलार्थी ने सहायक लोक अभियोजक के साथ सुने जाने के लिए अनुज्ञा चाहने हेतु विद्वान मजिस्ट्रेट के समक्ष मौखिक अनुरोध किया। विराम। विद्वान मजिस्ट्रेट ने पक्षकारों के विद्वान काउंसिल को सुनने के पश्चात यह अवलोकन किया कि मूल परिवादी कार्रवाइयों में असंबद्ध नहीं है और इसलिए आरोप विरचित करने के प्रक्रम पर भी उसके पास सुने जाने का अधिकार है, कॉमा तदनुसार अनुज्ञा प्रदान की गई। विराम। वर्तमान अपील में मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय द्वारा 2001 की दांडिक रिट याचिका संख्या में तारीख 13 फरवरी कॉमा 2002 को पारित किए गए आदेश।
को आक्षेपित किया गया है विराम। अपीलार्थी द्वारा उच्च न्यायालय के निर्णय और आदेश से व्यथित होकर उच्चतम न्यायालय में विशेष इजाज़त याचिका फाइल की विराम। पैरा चेंज। इत्तला देने वाले या प्राइवेट पक्षकार भी भूमिका सेशन न्यायालय में किसी मामले में अभियोजन चलाने के दौरान सीमित है विराम। उसके द्वारा नियुक्त किए गए काउंसिल को लोक अभियोजक के निर्देशों के अधीन अपना कार्य करना अपेक्षित है विराम। जहां तक दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 302 का संबंध है कॉमा मजिस्ट्रेट को यह शक्ति प्रदत्त की गई है कि परिवादी को स्वतंत्र अभियोजन चलाने के लिए अनुज्ञा प्रदान कर सके विराम। परंतु दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 302 के अधीन कोई आवेदन फाइल नहीं किया गया था कॉमा इसलिए अनुरोध पर सुनवाई किए जाने को निर्बंधित किया गया था जो दंड प्रक्रिया संहिता की धारा तीन सौ एक के अधीन अनुबंधित है। विराम। अनुज्ञा चाहने के लिए आवेदन फाइल किया जाना चाहिए था। विराम। न्यायालय की उत्सुकता इस बात पर विचार करने की है और न्यायालय यह सोचने के लिए बाध्य है कि जब परिवादी फायदा लेना चाहता है, जैसा कि दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 302 के अधीन मामले पर लिखित आवेदन फाइल करना चाहिए था ताकि मजिस्ट्रेट अपनी आधिकारिकता का प्रयोग कर सके। विराम। स्टॉप। धन्यवाद।